एक समय की बात है, चंपापुर नामक एक गांव में हरिया नाम का एक आदमी रहा करता था। हरिया ने एक बकरी पाली हुई थी। वह बकरी गर्भवती थी। चंपा, मैं किसी ज़रूरी काम से बाहर जा रहा हूँ, तू तब तक गांव जाकर घास चरा। हरिया वहां से चला जाता है। बकरी भी घास चरने के लिए चली जाती है। एक दिन उस गांव में एक चोर आया। अब इस गांव की बारी, अब इस गांव की सारी साइकिलें मेरी हैं। उस चोर के पास जानवरों को बस में करने की शक्ति थी। इधर चंपा घास चर के अपने घर पहुंची। तभी हरिया वहां पर एक नई साइकिल लेकर आता है। देख चंपा देख, मैं नई साइकिल लाया हूँ, हम दोनों इस पर सवारी करेंगे। फिर हरिया अपनी साइकिल को अपने घर ले जाता है। चंपा भी वहां जाती है। तभी चंपा जोर से उछलती है और उस साइकिल पर चढ़ जाती है। चंपा उस साइकिल पर चढ़ने के बाद बिना पैडल मारे ही उस साइकिल को चलाने लगती है। अरे वाह चंपा, तू तो कमाल की निकली, तू बिना पैडल मारे ही साइकिल चला पाती है, वाह वाह, तुझमें तो कमाल की कला है। फिर चंपा घर से बाहर निकलती है और घर से बाहर निकलकर साइकिल चलाने लगती है। वह चोर ये सब कुछ देख लेता है। मिल गई मुझे, अब ये बकरी ही बनेगी मेरा मोहरा। रात को वह चोर हरिया के घर के पास आता है। वहाँ वह बकरी होती है। चोर बकरी की आंखों में देखता है और कहता है, अगरम बगरम अगरम बगरम। फिर वह बकरी उस चोर के कंट्रोल में आ जाती है। ए बकरी, चल मेरे पीछे पीछे। फिर वह बकरी उस चोर के पीछे पीछे जाने लगती है। वह चोर गांव पहुंचता है। बकरी भी उसके पीछे गांव पहुंचती है। ए बकरी, लग जा काम पर, चुरा ले सारे गांव वालों की साइकिल, चल लग जा। फिर चंपा वहां से निकल पड़ती है। चंपा लोगों के घरों में जाती है और उनके साइकिल चुरा कर जंगल में रख आती है। अगली सुबह, अरे मेरी चंपा कहाँ चली गई, कहीं नहीं मिल रही है, कहीं उसे कुछ हो तो नहीं गया। फिर वहाँ गांव के कुछ लोग आते हैं। हरिया, पूरे गांव की साइकिल एक रात में चोरी हो गई है, हमें शक है कि यह काम तुम्हारी बकरी चंपा ने किया है। क्या बोल रहे हो तुम लोग, चंपा साइकिल की चोरी कर कर क्या करेगी? जहाँ जहाँ चोरी हुई है वहाँ चंपा के पैरों के निशान मिले हैं। अगर यह बात साबित हो गई तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। इधर जंगल में, मुझे इस बकरी को छोड़ देना चाहिए, वरना गांव वालों को खामखा शक हो जाएगा।
ए बकरी जा, अपने घर चली जा। फिर चंपा वापस चली जाती है। चंपा हरिया के पास पहुंचती है। चंपा, तू कहाँ चली गई थी? तुझे पता है इन गांव वालों ने तो तुझे चोर ही बना दिया। उस दिन रात को चंपा फिर से घर से बाहर निकलने लगती है। इस बार हरिया जाग जाता है। अरे इतनी रात को चंपा कहाँ जा रही है? हरिया उसका पीछा करता है। चंपा चोर के पास एक जंगल में पहुंच जाती है। वहां पर बहुत सारी साइकिल होती है। हरिया भी उसके पीछे पीछे वहां पहुंच जाता है। अरे इतनी सारी साइकिल, लगता है पूरे गांव की साइकिल इसी ने चुराई है। मुझे गांव वालों को बताना होगा। फिर हरिया गांव जाता है। हरिया गांव वालों को सारी बातें बता देता है। फिर गांव वाले उस चोर के पास जाते हैं। अरे ये तो वही चोर है जो जानवरों को अपने बस में कर सकता है। इसका मतलब इसने चंपा को बस में करके सारा काम करवाया है। तो अब हम इसे कैसे पकड़ें? मेरे पास एक उपाय है। अगले दिन चंपा वापस आती है। माफ़ करना चंपा, लेकिन मुझे ऐसा करना पड़ेगा। फिर हरिया चंपा को एक पिंजरे में बंद कर देता है। रात को चंपा की जगह एक दूसरी बकरी उस चोर के पास जाती है। चल बकरी, लग जा अपने काम में। वह बकरी चोर की बात नहीं सुनती है और कहीं और जाने लगती है। अरे तू मेरी बात क्यों नहीं सुन रही है? रुक जा बकरी, रुक जा। फिर वह चोर उस बकरी के पीछे पीछे जाने लगता है। तभी उसके ऊपर एक बड़ा सा पिंजरा गिर जाता है और फिर वह उस पिंजरे में बंद हो जाता है। अरे ये क्या, मेरे साथ धोखा किया। फिर गांव वाले वहां पहुंच जाते हैं। अब तेरे जेल जाने की बारी आ गई। फिर पुलिस वहां आती है और उसे पकड़कर जेल ले जाती है।